हाई फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे दोस्तों Emirates Red versus Emirates Blues के बीच में जो अगला D10 का मैच खेला जाएगा दोस्तों रात 9 बजे। और इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। जैसे कि दोस्तों अभी तक जो है ना एमिरेट्स रेड की जो टीम है अभी तक छह मैचेस खेल चुका है। मैं आपको बताऊंगा कि इस सीरीज के खेले गए छह मैच में कौन से खिलाड़ी कितने नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए हैं दोस्तों, और कौन से बॉलर दो ओवर तक बॉलिंग कर रहे हैं दोस्तों, और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आप किसे ले सकते हैं, सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। तो दोस्तों ओवरऑल ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है दोस्तों, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ जो बेल आइकन दिया हुआ है फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा भाइयों आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताए गए स्टैट्स पसंद आता है, वीडियो से अगर आपको जरा भी हेल्प मिलता है तो एक बार वीडियो को लाइक करके हमें आप सपोर्ट भी कर सकते हो। और सबसे जरूरी दोस्तों फाइनल टीम के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन कर पाएंगे भाइयों, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं दोस्तों आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस प्रकार से हो जाएगा। ये जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ये जो पहला लिंक आप देख रहे हैं ये मेन चैनल का लिंक है। आफ्टर टॉस अगर कोई भी चेंजेस होता है भाइयों तो फाइनल टीम फिर आपको इसी ग्रुप में मिलेगा। तो एक बार ज्वाइन करके आपको रख लेना है दोस्तों। आने वाले और भी T ten T twenty matches हैं, वीडियो प्लस टीम आपको इसी ग्रुप में मिलेगा। बाकी जो आप नीचे देख रहे हैं ये Backup Channel का लिंक है। तो चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ते हैं। नौ बजे ये मुकाबला होगा, ग्राउंड सेम रहने वाला है दोस्तों। पिच कंडीशन की बात करते हैं ना, तो अभी तक जिस प्रकार मैचेस खेले गए दोस्तों सत्तर अस्सी के आसपास भी टीम रन्स बना रहे हैं। कभी कभी दोस्तों एक सौ बीस एक सौ चालीस के आसपास भी यहाँ पे टारगेट देखने को मिला है। सबसे पहले एमिरेट्स रेड का रिकॉर्ड देखते हैं। छह मैच इस टीम ने खेला है और चार मैच जीता है और दो मैच लॉस करते हुए आए हैं। लेकिन एमिरेट्स ब्लूज के जो टीम है दोस्तों, एमिरेट्स ब्लूज की टीम छह मैच के अंदर दोस्तों दो मैच जीता है और चार मैच लॉस करते हुए आ रहे हैं। इस हिसाब से देखेंगे तो एमिरेट्स रेड की टीम काफ़ी मजबूत है दोस्तों और इस मैच के अंदर जीतने के चांसेस भी एमिरेट्स रेड के ज़्यादा हैं। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर को देखते हैं। एहन फर्नांडिस टीम के खिलाड़ी ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों, बहुत शानदार बल्लेबाज है। छह मैच के अंदर सेवेंटी रन का शानदार पारी अभी तक पूरे इनिंग में पूरे पूरे इस टूर्नामेंट के अंदर दोस्तों अभी तक छह मैच के अंदर बहत्तर रन बनाया हुआ है। दोस्तों उतना अच्छा अभी तक परफॉर्म नहीं कर पाए, हालांकि ओपनर बल्लेबाज हैं। जैसे कि टी टेन में इनका पुराना स्टैट्स देखोगे पांच मैच के अंदर चवालीस रन है, टी ट्वेंटी में सात मैच के अंदर उनसाठ रन है। उसी प्रकार ये यहाँ पे ये मैच भी देखने को मिला है दोस्तों। अभी तक जितने मैचेस खेले हैं छः रन, चार रन, चौबीस रन, तेईस रन, तेरह, दो रन पे आउट रहते देख सकते हैं आप। और अगर आप यहाँ पे सविक का रिकॉर्ड देखेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन है, दूसरे मैच के अंदर जीरो, इनको आप अवॉइड करते हुए चलेंगे। फरहान बाबर पहले मैच के अंदर अट्ठारह रन है, दूसरे मैच के अंदर तीन रन स्कोर किया हुआ है। मोहम्मद इरफान पांच मैच के अंदर चौहत्तर रन बना के तीन विकेट इन्होंने निकाला हुआ। ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इनको भी अपनी टीम के अंदर आपको ट्राई करना है।
बाकी यहाँ पे दोस्तों क्लिंटन का रिकॉर्ड देखेंगे छह मैच के अंदर सतहत्तर रन बना के छह विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। बाकी सिक्सटी सेवन मैच के अंदर उन्नीस सौ पैंसठ रन बना के दोस्तों यहाँ पे उनसाठ विकेट्स निकाले हैं। तो ये आपके इनका रिकॉर्ड्स बेहतर है पुराना, और इस रेस के अंदर खेल भी काफ़ी बेहतर रहे हैं दोस्तों। मोहम्मद सावत का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों यहाँ पे पाँच मैच के अंदर एक सौ तीन रन स्कोर किया हुआ है। अक्षय पाँच मैच के अंदर चौरासी रन बना के दो विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। उमर डॉगर को ड्रॉप करेंगे, अब्दुल्ला कयानी को ड्रॉप करने वाले हैं। साना उल्ला का रिकॉर्ड जो कि पांच मैच के अंदर बावन रन, इनको मैं ड्रॉप करने वाला हूं। उजर हैडर छह मैच के अंदर पंचानबे रन बना के दो विकेट अभी तक निकाले दोस्तों पूरे सीरीज के अंदर। बाकी आप सैलेस जो कि एक में तीन मैचेस खेला हुआ है जहां पे अभी तक एक विकेट निकाले हैं। अमर बडामी का रिकॉर्ड जो कि पांच मैच के अंदर छह रन बना के चार विकेट अभी तक निकाले भाई। जो गेंदबाजी के मामले में देखोगे तो ये बॉलर बहुत बेहतर है, दो ओवर तक ये बॉलिंग करते हुए भी दिखते हैं। बाकी वसीम अकरम पहले मैच के अंदर एक विकेट फिर फ्लॉप रहा था, फिर लगातार एक एक विकेट निकाले और लास्ट मैच में ये फ्लॉप रहा है। मोहम्मद आसिफ ये पहले मैच के अंदर बेहतरीन बॉलिंग करा दोस्तों, दो ओवर का बॉलिंग में चार विकेट निकाले थे और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं। तीन मैच के अंदर ये छह विकेट अभी तक निकाल चुके हैं। स्टार्टिंग ओवर पे देखोगे उमर डॉगर, क्लिंटन, ये दो गेंदबाज स्टार्टिंग ओवर पे ये बॉलिंग करेंगे और डेथ ओवर पे मोहम्मद इरफान और यहाँ पे दोस्तों उज़ैर हैदर, ये दो गेंदबाज फिर आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं भाइयों। बाकी के जितने भी खिलाड़ी देख रहे हैं ये आपको बेंचेस में नजर आएंगे दोस्तों, और जितने खिलाड़ियों का स्टैट्स मिला भी मुझे वो सारे स्टैट्स मैंने यहाँ पे आपके लिए लेकर आया, आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टैट्स इनके पुराने रिकॉर्ड्स हैं। बाकी देखो एमिरेट्स रेड के लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा, लेकिन एमिरेट्स ब्लूज के टीम की तरफ से देखोगे अलीशान शराफू खिलाड़ी ओपनर बल्लेबाज और दो ओवर गेंदबाजी भी करते हैं। छह मैच के अंदर अभी तक 136 रन बनाया हुआ है और एक विकेट निकाले। हालांकि पार्ट टाइम बॉलर है भाई, दो ओवर नहीं बॉलिंग कर रहा, एक एक ओवर पूरे मैच में, हर एक मैच में एक एक ओवर ये बॉलिंग करा है। फहद नवाज पांच मैच के अंदर 43 रन स्कोर किया हुआ भाई, उनका पुराना स्टैट्स काफ़ी बेहतर है। टी ट्वेंटी में उनतीस मैच के अंदर पाँच सौ सड़सठ रन, टी टेन में दोस्तों इकतीस मैच के अंदर 501 रन स्कोर किया हुआ है। जवार फरीद छः मैच के अंदर सत्तर रन बना के तीन विकेट निकाले दोस्तों, ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। टी टेन टी ट्वेंटी दोनों ही फॉर्मेट का काफ़ी बेहतर रिकॉर्ड है भाइयों। बाकी असवांत पाँच मैच के अंदर एक सौ अट्ठाईस रन अभी तक स्कोर किया हुआ है। अंश टंडन जो कि पाँच मैच के अंदर सिक्सटी वन रन स्कोर किया हुआ है इन्होंने। तनिष सूरी को ड्रॉप करेंगे। आर्यन सक्सेना तीन मैच के अंदर सात रन स्कोर किया हुआ है। यस सबनानी जो कि दो मैच के अंदर चार रन स्कोर किया, इनको मैं ड्रॉप करने वाला हूं दोस्तों। आदित्य शेट्टी जो कि छह मैच के अंदर अब बीस रन बना के पांच विकेट निकाले हुए, जो आपको दो ओवर तक ये बॉलिंग कंफर्म करते हुए दिख जाएंगे। लेग स्पिनर है, इनको ट्राई करना है। हर्ष देसाई छह मैच के अंदर दोस्तों नौ रन बना के तीन विकेट निकाले हुए हैं। आकाश ताहिर जो कि यहाँ पे पाँच मैच के अंदर आठ रन बना के दो विकेट है भाइयों। और शबीर राव जो कि चार मैच के अंदर चार विकेट निकाले, ये आपको दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे।
उनब रहमान एक विकेट निकाले हैं। हार्दिक पाई जो कि पहले मैच के अंदर ती, तीन रन बना के एक विकेट निकाले, दूसरे मैच के अंदर ये फ्लॉप रहा है। हारिस शेट्टी ये देखो तीन मैच अभी तक खेला है, एक एक ओवर ये बॉलिंग किया है, ठीक है। स्टार्टिंग के दो मैच में ये फ्लॉप रहे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और लास्ट मैच में इनको एक विकेट मिला है। बाकी यहाँ पे सलम को ड्रॉप करेंगे। अब देखो स्टार्टिंग और पे देखेंगे ना, जवार फरीद, हर्ष देसाई, ये दो गेंदबाज स्टार्टिंग और पे बॉलिंग करेंगे। और डेथ ओवर पे दोस्तों अलीशान अशरफू और यहाँ पे दोस्तों हरित सेठी, ये दो गेंदबाज स्टार्टिंग डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। आठवां नौवां ओवर बॉलिंग डालेंगे। बाकी के जितने प्लेयर देख रहे हैं ये आपको बेंचेस में दिखेंगे, जिसमें से आर्यन सक्सेना, इनका रिकॉर्ड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं भाइयों। और पच्चीस मैच के अंदर यहाँ पे बारह सौ इकतीस रन प्लस एक विकेट है। दीपक राज 89 मैच के अंदर तीन सौ चौहत्तर रन बना के बारानवे विकेट निकाले हैं। बाकी एथान डिसूजा जो कि यहाँ पे उनतीस मैच के अंदर 595 रन बना के छः विकेट निकाले हैं। तो ये सारे रिकॉर्ड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, Emirates Red और एमिरेट्स ब्लूज के सारे डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो। अब चलिए टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। असवांत को मैं ट्राई करता हूं और यहाँ पे ऐसुल हक को भी, ये भी ऐसुल हक वटी भी बहुत बेस्ट ऑप्शन रहेगा दोस्तों, इन दोनों को ट्राई करेंगे। विकेट कीपर में ये दोनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला दोस्तों, ईएमबी और ईएमआर के दोनों खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। बैटिंग में दो बैट्समैन ए शराफू और यहाँ पे दोस्तों एम इरफान को मैंने ट्राई किया हुआ है। ये दोनों के दोनों प्लेयर बैटिंग सेक्शन में काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। और ऑलराउंडर में मैंने छः ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से Emirates Red की टीम की तरफ से चार खिलाड़ी है जो कि चारों के चारों इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे जेड फरीद और यहाँ पे दोस्तों ए शेट्टी को ट्राई किया हुआ है एमिरेट्स ब्लूज की टीम की तरफ से दो ही खिलाड़ी को मैं ले रहा हूँ। और बॉलिंग से एक ही बॉलर है एम आसिफ जियार बेस्ट रहने वाला है, जो गेंदबाजी आपको कंफर्म करते हुए दिख जाएंगे। अब टीम प्रीव्यू आप देख सकते हैं दोस्तों, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ये दोनों प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही आपको ये पॉइंट्स दे सकते हैं। तो इस टीम को फिलहाल आप सेव कर लो दोस्तों और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो खिलाड़ी चेंज होगा ना तो फाइनल टीम फिर आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम ग्रुप से आपको जुड़े रहना है दोस्तों। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी भाई ये वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना। मिलते हैं बहुत जल्द अगला वीडियो में, धन्यवाद।